हेलो दोस्तों, आज की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कमोडिटी मार्केट के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है। और ये स्टॉक एंड commodity market में लास्ट यूनिट है। अगर आप इससे रिलेटेड और वीडियो देखना चाहते हो स्टॉक एंड commodity market की, तो आप प्लेलिस्ट में जा सकते हो और वो वहाँ पर जाके आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी। और बाकी अगर आप इसके नोट चाहते हो जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ आगे, वो उसके नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, चलिए बिना कोई देरी के शुरू करते हैं फिर। सबसे पहले तो हम कमोडिटीज मार्केट को समझने के लिए हम पहले समझते हैं कि कमोडिटी का मतलब यहाँ पर क्या है, ठीक है ना, तब हम आगे समझ में आएगा commodity market क्या होती है। तो देखो, कमोडिटी का मतलब यहाँ पर क्या है कि ऐसी कोई भी मटेरियल जो कि खरीदा जा सकता है और बेचा जा सकता है, दैट इज कमोडिटी। मतलब कि ऐसा मटेरियल, कोई भी ऐसा सामान जिसको मैं खरीद सकता हूँ और कोई बेचना हो तो बेच भी सकता हूँ। लेकिन मार्केट के कंटेक्स्ट में कमोडिटी का मतलब क्या होता है? मार्केट के कंटेक्स्ट में कमोडिटी का मतलब ये है कि कोई भी ऐसी मूवेबल प्रॉपर्टी, मूवेबल प्रॉपर्टी का मतलब, मूवेबल का मतलब होता है ट्रांसफर करना, एक जगह से दूसरी जगह मैं इसको ट्रांसफर कर सकता हूँ। तो ऐसी कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी जिसको मैं बेच सकता हूँ, खरीद सकता हूँ, वो होता है कमोडिटी। इमूवेबल प्रॉपर्टी जैसे कि लैंड, अगर आपने लैंड खरीदा तो वो लैंड एक जगह फिक्स है, अगर आपको किसी को बेचना है तो उसको वहीं पे आना पड़ेगा। आप ये नहीं कि उसको घर पहुँचा दोगे लैंड कि भाई मैं आपको घर देने आ रहा हूँ लैंड, ऐसा हो सकता है क्या? लैंड तो लैंड है, वो तो फिक्स रहेगा ना, इमूवेबल है। तो मूवेबल मतलब जैसे कि फर्नीचर हो गया या कोई भी ऐसा सामान जिसको हमने खरीदा वो आप ट्रांसफर कर सकते हो इजीली, तो वो है। Other than actionable claims, actionable claim क्या होता है? जैसे कि सपोज करो कि मैंने आपको सामान बेचा और आपने मुझे पैसे भी ट्रांसफर कर दिए, लेकिन मैंने आपको अभी तक प्रॉपर्टी नहीं दी। वही मूवेबल प्रॉपर्टी है वो आपकी, लेकिन मैंने आपको अभी तक प्रॉपर्टी नहीं दी। तो अगर आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी आपने खरीदी किसी से, ठीक है, और वो बेसिकली आपको अभी तक नहीं मिली है, लेकिन उसके अंदर आपका बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, मतलब आप खरीद चुके हो, मिली नहीं है आपको अभी तक, तो कोर्ट में जाके आप उसको एक्शनेबल क्लेम ले सकते हो। आप कोर्ट में जाके केस कर सकते हो उसके खिलाफ, उसको कहते हैं एक्शनेबल क्लेम। तो ऐसा प्रॉपर्टी जिसको अभी तक आपको मिली नहीं है वो कमोडिटी में नहीं आएगा, क्योंकि वो एक्शनेबल क्लेम हो गया आपके लिए, वो कमोडिटी में नहीं आएगा क्योंकि वो आपको प्रॉपर्टी होनी चाहिए आपके पास, है नहीं ना आपके पास वो, तो वो नहीं आएगा। ऐसे अनसिक्योर्ड डेट कोई होता है, सपोज करो कि आपने कोई किसी को डेट दिया लेकिन वो सिक्योर्ड नहीं है, यानी कि कोई गिरवी नहीं रखा हुआ, तो अगर आपने उस, उसको ने आपको पैसा नहीं दिया, ठीक है ना, तो भाई फिर आप कोर्ट में जाके केस कर सकते हो उसके खिलाफ, वो भी एक्शनेबल क्लेम है, वो भी नहीं आएगा इसके अंदर, एक्शनेबल क्लेम नहीं आएगा। मनी भी नहीं आती, मनी कमोडिटी नहीं होती, मनी तो खरीदने का एक टूल है, बेचने का एक टूल है।
कमोडिटी नहीं है वो। सिक्योरिटीज तो सिक्योरिटी में आएगा ना, वो सिक्योरिटी मार्केट में आएगा, इसमें थोड़ी आएगा। कमोडिटी सिक्योरिटी थोड़ी होती है, तो सिक्योरिटीज नहीं आएगा। सिक्योरिटीज का मार्केट अलग है, स्टॉक मार्केट जिसे बोलते हैं, शेयर डिबेंचर बोर्ड्स वो आते हैं वहां पर। तो commodity represent the fundamental element of utility for human beings. तो कमोडिटी में क्या क्या आता है, कुछ भी ह्यूमन बीइंग का जो फंडामेंटल एलिमेंट होता है, जो खरीदने, जो ह्यूमन बीइंग के लिए जरूरी चीजें होती है, जैसे कि gold, silver, copper, aluminium, coffee, paper, ये सब चीजें, ठीक है ना। तो वो आएगा कमोडिटी में। तो आप समझते हैं Commodity Market क्या है फिर, ऐसी मार्केट जो कि प्राइमरी प्रोडक्ट में डील करती है रादर देन मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट में, उसी को बोलते हैं Commodity Market. ऐसा फिजिकल प्लेस है जहां पर बाइंग, सेलिंग एंड ट्रेडिंग होती है प्राइमरी प्रोडक्ट में। प्राइमरी प्रोडक्ट मतलब जो कुदरती प्रोडक्ट है, अभी पहली बार उसको कोई प्रोसेस नहीं हुआ, पहली बार आया है, जैसे कि वीट है, गेहूं। अब वो गेहूं आया, वो प्राइमरी प्रोडक्ट है, बट आपने गेहूं को मैन्युफैक्चर करके एक आशीर्वाद आटा बना दिया, तो आशीर्वाद आटा वो बेसिकली मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट में हो जाएगा, वो नहीं आता कमोडिटी में। कमोडिटी में आएगा जो बिल्कुल अभी प्राइमरी है, नेचुरल प्रोडक्ट है, अभी प्रोसेस नहीं करा गया उसे आगे प्रोसेस, ठीक है ना। अब देखो Commodity Market का ऑब्जेक्टिव क्या क्या है, क्या करते हैं हम Commodity Market में, ध्यान से मेरी बात समझना। अब देखो ऑब्जेक्टिव हमारा क्या होता है Commodity Market में, तो ये तो हमें समझना है Commodity Market में जो प्रोडक्ट डील होता है वो रॉ प्रोडक्ट होता है, ऐसा प्रोडक्ट जो कि अभी बिल्कुल प्राइमरी है, उसको ऐसा नहीं है कि प्रोसेस करा गया है एक अदर फॉर्म में, जैसे गोल्ड, क्रूड ऑयल, ये सब प्राइमरी प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है। अब देखो ऑब्जेक्टिव हमारा क्या है Commodity Market बनाने का, हेजिंग करना। हेजिंग का मतलब होता है रिस्क को दबाना, ताकि रिस्क किसी और पे ट्रांसफर हो सके, अपने रिस्क को दबाना। तो hedging with the objective of transfer risk related to the possession of physical asset through any adverse movement in price. क्या आपको लगता है कि यार इसका प्राइस कहीं फ्यूचर में कम ना हो जाए, जैसे कि सपोज करो आपने कोई गोल्ड खरीदा हुआ है पचास रुपए का और आपको डर है कि यार फ्यूचर में इसका प्राइस कम होगा तो मतलब लुट गया, बर्बाद हो जाऊंगा, तो आप हेजिंग कर सकते हो Commodity Market में। आप क्या कर सकते हो, किसी और के साथ एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट डील कर सकते हो कि भाई देख ऐसा है, वो आपको कहेगा कि देखो फ्यूचर में चाहे गोल्ड का प्राइस घट भी गया तो भी मैं आपको पचास रुपए का ही खरीदूंगा आपसे। अभी मान लो गोल्ड का प्राइस पचास रुपए है और आपने डर है ना आपको कि फ्यूचर में कम हो गया, तो आपने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसको हमने डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में समझा था, तो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट इसमें डील होते हैं Commodity Market में। डेरिवेटिव पता होना चाहिए ये सारे ऑब्जेक्टिव को समझने के लिए। अगर आपको डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट नहीं पता तो पहले आप डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट की वीडियो जाके देखिए मेरी, तब आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है ना? वरना यहाँ पर फिर आपको समझ नहीं आएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ फिर। तो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट आपने समझे होनी चाहिए, क्योंकि ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट के बाद है Commodity Market. अगर आपने वो नहीं समझा हुआ और आप सीधा Commodity Market वीडियो देख लो तो ये फिर आपके लिए गड़बड़ हो जाएगी। तो पहले आप वो वीडियो जाके देखिए, वो भी आपको वीडियो वहीं पे मिलेगी प्लेलिस्ट में। डेरिवेटिव क्या होता है? डेरिवेटिव ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें आप एक फिक्स्ड प्राइस पे फ्यूचर में होने वाले ट्रांजेक्शन को डील कर लेते हो कि फ्यूचर में मैं फिक्स्ड प्राइस पे आपको खरीदूँगा सामान या बेचूँगा। तो सपोज करो आपने आज पचास रुपए गोल्ड है और आपको लग रहा है कि डर कि फ्यूचर में वो गिर गया तो उसका प्राइस क्या होगा, तो आपने एक बंदे से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जो कह रहा है कि मैं पचास का ही खरीदूँगा आपसे, आप डरो मत, क्योंकि उसको लग रहा है कि प्राइस बढ़ेगा। उसको उसने क्यों करा आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि उसको लग रहा है कि प्राइस बढ़ गया तो मैं तो भाई ऐसे पचास का खरीद लूँगा, आगे महँगे बेच दूँगा। लेकिन आपको डर लग रहा है कि गिर गया तो क्या होगा, तो दोनों का फायदा है, इसका भी फायदा हो रहा है, ये किसी सोच समझ के कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, ये भी आपको, आप भी सोच समझ के कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो। तो इसे हेजिंग करते हैं कि आपने रिस्क को ट्रांसफर कर रहे हो किसी और पे, समझा गई बात। तो दूसरा होता है लिक्विडिटी एंड प्राइस डिस्कवरी। आप यहाँ से प्राइस डिस्कवरी कर सकते हो, बिकॉज Commodity Market से आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि फ्यूचर में प्राइस क्या होगा, डिमांड और सप्लाई को देखते हुए, ठीक है ना। आप लिक्विडिटी मेंटेन करके रख सकते हो कि भाई फ्यूचर में आप कितना जल्दी अपने इस कमोडिटी को बेच के पैसा ला सकते हो। बफर स्टॉक मेंटेन करके रख सकते हो। सपोज करो आपको लग रहा है कि आप फ्यूचर में इसकी डिमांड बढ़ने वाली है, तो पहले से ही ज्यादा स्टॉक मेंटेन करके रख लोगे, जितना ज्यादा डिमांड होगी उतना ज्यादा आपको फिर बिकेगा, तो इसलिए आप पहले से ही मेंटेन कर लोगे बफर स्टॉक। प्राइस स्टेबलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसके अंदर, कि मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि डिमांड और सप्लाई पोजीशन को प्राइस, जो इससे जो प्राइस डिसाइड होता है ना, क्योंकि प्राइस डिसाइड होता है डिमांड और सप्लाई से, कि मांग कितनी है और आपकी सप्लाई कितनी है मार्केट में। अगर डिमांड ज्यादा है सप्लाई से तो प्राइस बढ़ जाएगा, डिमांड कम है तो कम हो जाता है। तो उस सबको देखते हुए प्राइस को स्टेबल कैसे करा जाए, वो ऑब्जेक्टिव होता है। वो स्टेबल कैसे होता है? डेरिवेटिव से, क्योंकि डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट से क्या होता है ना कि हम फिक्स प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट डील करते हैं तो उससे स्टेबलाइजेशन आ जाता है, ना प्राइस बढ़ता है ना घटता है। फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन करते हैं। ऐसे ऐसे तो क्रूड ऑयल जैसे है, क्रूड ऑयल की डिमांड बढ़ रही, डिमांड बहुत ज्यादा है लेकिन सप्लाई कम है, जिसकी वजह से पेट्रोल के प्राइसेस ज्यादा है। आपने देख रहे हो कि पेट्रोल के प्राइसेस ज्यादा है, क्यों ज्यादा है? क्योंकि डिमांड बहुत ज्यादा है ना। तो Commodity Market में हमारा ऑब्जेक्टिव होता है कि हम प्राइस को स्टेबल कैसे करा जाए, क्योंकि Commodity Market से आप क्या कर सकते हो, जैसे कि अगर क्रूड ऑयल की डिमांड ज्यादा है तो आप क्या कर सकते हो, उनकी सप्लाई को ज्यादा कर सकते हो, जिससे प्राइस स्टेबल हो जाएगा, या डिमांड को कम करवा सकते हो आप। वो कम कैसे होगी? Commodity Market में जाके आप डिमांड को कम करवा सकते हो, ठीक है, ज्यादा सामान खरीद के या फिर ज्यादा सप्लाई दे के, तो प्राइस को स्टेबल करने की कोशिश कर सकते हो आप। फ्लेक्सिबिलिटी Commodity Market में करना ये एक ऑब्जेक्टिव है, ताकि लोग कभी भी कोई भी चीज का सामान खरीद सके, सर्टेनिटी हो, ऐसा ना हो कि भाई फ्यूचर में क्या हो सकता है पता ही नहीं आपको। ट्रांसपेरेंसी करी जाए, खुला सब कोई भी देख सके कमोडिटी को परचेज करते हुए बैंक के थ्रू, और प्रेडिक्टेबिलिटी हो प्राइसेस में, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी आ जाती है कि फ्यूचर में क्या होने वाला प्राइस आपको समझ में आ जाए पहले से, जिससे रिस्क कम से कम हो। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है Commodity Market में कि भाई स्टेबिलिटी लाना प्राइस में और रिस्क को कम करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेनिफिट देखो क्या क्या है, वही इसके बेनिफिट है Commodity Market में। आप प्राइस डिस्कवरी कर सकते हो, क्योंकि डिमांड और सप्लाई को देखते हुए प्राइस डिस्कवरी होती है। Commodity Market में प्राइस डिस्कवरी करते हो, प्राइस, अ, कैसे डिसाइड होता है, डिमांड और सप्लाई। सो मार्केट इंफॉर्मेशन के हिसाब से आप डिमांड और सप्लाई इक्विलिब्रियम ला सकते हो। इक्विलिब्रियम क्या होता है, ऐसा पॉइंट ना प्राइस इसमें ज्यादा है ना कम है, ठीक है ना। इन्फ्लेशन रेट को देखते हुए गवर्नमेंट पॉलिसी क्या चल रही है, बाय और सेलर के ट्रांजेक्शन क्या हो रही है, उसके देखते हुए प्राइस डिस्कवरी होता है एक कमोडिटी का, उसमें आप प्राइस डिस्कवरी करते हो। This transform in continuous price discovery mechanism, ठीक है ना, उसकी वजह से प्राइस डिस्कवरी होता है। और ये आप कभी भी देख सकते हो Commodity Market में जाके ये प्राइस क्या चल रहा है। Price risk management role play करता है इसके अंदर। Commodity Market में हम प्राइस रिस्क मैनेजमेंट कर सकते हो डेरिवेटिव से। मैंने आपको बताया था ना, हेजिंग कर सकते हो आप, इससे आप रिस्क को मैनेज कर सकते हो प्राइस से रिलेटेड, कि आपको फ्यूचर में प्राइस का डर है ना ऊपर नीचे जाएगा, तो वो कर सकते हो। वो कैसे होगा, फ्यूचर मार्केट होती है डेरिवेटिव में, उसके थ्रू कि फ्यूचर में मैं सामान इतने का ही खरीद लूँगा, टेंशन मत लो। ऐसे मैनेजिंग ऑफ रिस्क, ये वही चीज है कि रिस्क को मैनेज कर सकते हो कमोडिटी डेरिवेटिव में। मैंने आपको बताया था ना, डेरिवेटिव इसमें भी होते हैं, तो कमोडिटी डेरिवेटिव मार्केट में आप रिस्क को मैनेज कर सकते हो। जो भी आपको रिस्क लग रहा है फार्मर को and organisation face in ordinary conduct, वो सारे रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। Efficiency in trading, commodity derivative से आप जो ट्रेडिंग रिस्क होते हैं उसको कम कर सकते हो। Allow for free trading of risk component and lead to improve market efficiency, जिसकी वजह से मार्केट में एफिशिएंसी आ जाती है, अच्छे तरीके से डीलिंग कर सकते हो। ट्रेडर Commodity Market में कमोडिटी डेरिवेटिव को फाइंड करते हैं और उसके थ्रू वो डील करते हैं, जिसकी वजह से कमोडिटी डेरिवेटिव में लिक्विडिटी ज्यादा आती है। कभी भी आप उसको बेच सकते हो, खरीद सकते हो, और उसकी उसमें लोअर ट्रांजेक्शन कॉस्ट होती है associated with the trading of commodity market as compared to cost of trading the underlying commodity market. Underlying commodity market क्या होता है कि आप ऐसी, अ, मार्केट में डील करो जो अंडरलाइंग है, मतलब कि आपने खरीदा नहीं है अभी तक, ना बेचा है, अंडरलाइंग है वो, कि फ्यूचर में मैं इतने का आपका बस ये सिक्योरिटी, ये कमोडिटी को बेच के, बेस बनाते हुए मैं खरीदूँगा, एक्चुअल में नहीं खरीदूँगा, सट्टेबाजी हो रही है। सट्टेबाजी होती है ना कि एक कमोडिटी है, इसका प्राइस बढ़ा तो प्रॉफिट हुआ तो मुझे मिलेगा, लॉस हुआ तो तुझे मिलेगा। कमोडिटी कोई नहीं खरीदता, इसे कहते हैं अंडरलाइंग कमोडिटी डेरिवेटिव। तो सट्टेबाजी नहीं, अगर सट्टेबाजी में करोगे तो भाई उसमें भी एफिशिएंसी नहीं आएगी। तो वही कह रहे हैं ना कि भाई कमोडिटी डेरिवेटिव में ही चीजें होती है, उसमें as compare to cost of underlying commodity derivative. So और also as compare to cost of underlying commodity cash market भी होती है कि भाई आपका कैश में खरीदा जाता है, कैश में नहीं खरीदा जाएगा ना। कैश मार्केट अलग होती है कि हाथों हाथ सामान खरीदा जाएगा आपका, जैसे उसी को स्पॉट मार्केट भी बोलते हैं। ये हम टाइप्स में समझेंगे। कैश मार्केट होती है, स्पॉट मार्केट मतलब सामान को आप फ्यूचर में नहीं खरीद रहे हो, हाथों हाथ खरीद रहे हो, तो उसमें भी कॉस्ट ज्यादा होती है अगर हाथों हाथ खरीद रहे हो। समझ की बात? देखो स्पेकुलेशन, मैंने बताया था स्पेकुलेशन क्या होता है। ऐसे स्पेकुलेशन मतलब बहुत डेरिवेटिव को आप डील कर रहे हो स्पेकुलेशन की तरह, कि आप एक्चुअल में कुछ नहीं खरीद रहे, प्राइस बढ़ रहा है, सट्टेबाजी लगा रहे हो कि प्राइस बढ़ा और घटा। एक बंदा कह रहा है कि प्राइस बढ़ेगा तो वो कह रहा है कि मुझे पैसा दियो, घट गया तो नुकसान होगा तो मुझे पैसा देना पड़ेगा इसको। तो ये स्पेकुलेशन भी आप इसमें कर सकते हो अगर आप एक्सपर्ट हो। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट क्या होता है, प्राइस स्टेबलाइजेशन करवाना, कि प्राइस स्टेबलाइजेशन करना to keep a stabilizing influence of spot prices by reducing short term fluctuation, कि शॉर्ट टर्म फ्लक्चुएशन ना हो। इन अदर वर्ड डेरिवेटिव से आप प्राइस को स्टेबल कर सकते हो। मैंने आपको बताया था ना कि डेरिवेटिव में फिक्स प्राइस से आप खरीदते हो सामान को, तो डेरिवेटिव से आप प्राइस को स्टेबलाइज कर सकते हो। Effect in cash market for underlying asset, जिसकी वजह जो कैश मार्केट में होता है उसकी वजह से आप उससे आप प्राइस को स्टेबल करते हो। कैश मार्केट में क्या होता है ना कि आप सामान को बेसिकली आप बेसिकली सामान को हाथों हाथ खरीदते बेचते हो तो प्राइस में स्टेबलाइजेशन नहीं आ पाता, लेकिन डेरिवेटिव से कम हो जाता है वो प्राइस। तो इंप्रूव प्रोडक्ट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाती है, क्योंकि अब क्या होता है कि सामान का जो प्राइसेस है उसको आप जल्दी से प्रेडिक्ट कर सकते हो, तो सामान ज्यादा बिकता है, ज्यादा बिकेगा तो आप वेयर हाउसेस मेंटेन ज्यादा करोगे, क्वालिटी ज्यादा मेंटेन करने की कोशिश करोगे, क्योंकि वरना कोई खरीदेगा नहीं फिर आपका सामान। प्रोड्यूसर के लिए बहुत यूजफुल होता है ये, क्योंकि कमोडिटी में जब डील होता है तो प्रोड्यूसर क्या चाहता है, प्रोड्यूसर को प्राइस पता चल जाता है पहले से ही, तो वो फ्यूचर में उसको पता है कि फ्यूचर में इसका प्राइस अच्छा ये होने वाला है फ्यूचर में, तो वो पहले से ही डिसाइड कर सकता है कि मुझे कमोडिटी कितनी बनानी है, कितनी मुझे सूट करेगी, कितना मैं प्राइस फ्यूचर में अभी रखूं इसका, क्योंकि फ्यूचर में आपको पहले से पता है कि आप डिमांड सप्लाई को देखते हैं, फ्यूचर में इसका प्राइस ये रहने वाला है, है ना। या फिर आपने पहले से ही डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट डील कर लिया कि मैं इतने में सामान वगैरह मैं खरीदूँगा, तो फिर आपको अच्छे से आप समझ आ गया कि आपको कमोडिटी कौन सी बनानी है, किस तरीके से इसको सूट करेगी आपको कॉस्ट। समझ आ गई बात? तो ये सब आज की वीडियो थी, और बाकी इससे अगली वीडियो में हम Commodity Market को और डिटेल में समझेंगे, टाइप्स क्या होते हैं, कौन कौन से प्लेयर इसमें आते हैं Commodity Market में। तो चलिए वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो। तो बाय बाय, थैंक यू।